बिहार के शिक्षकों का एक बार फिर से वेतन रोक दिया गया है, लेकिन इस बार विद्यालय से गायब होने की वजह से नहीं, बल्कि जाति गणना के कार्य में उपस्थित नहीं होने की वजह से ऐसा किया गया है। दरअसल पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर ने शिक्षा विभाग द्वारा जारी आदेश के बावजूद स्कूल ड्यूटी के बाद जाति गणना के कार्य के लिए उपस्थित नहीं होने वाले 25 शिक्षकों का वेतन रोक दिया है। इसके अलावा सासाराम नगर निगम क्षेत्र में भी जाति गणना के कार्य में जुटे दो शिक्षकों पर निगम ने कार्रवाई करने के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखा है। इसके साथ ही कारण बताओ नोटिस भी जारी किया गया है। शिक्षकों पर यह कार्रवाई अनुशासनहीनता और महत्वपूर्ण सरकारी कार्य में बाधा पैदा करने के आरोप में की गई है। पूरा मामला क्या है, चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल बुधवार को जाति गणना को लेकर पर्यवेक्षकों के प्रशिक्षण को लेकर एक कैंप का आयोजन हुआ था। इस कैंप में दनियावां प्रखंड के 25 शिक्षक सह पर्यवेक्षक प्रशिक्षण के लिए नहीं पहुंचे तो वीडियो ने फोन पर शिक्षकों से संपर्क किया। इस पर शिक्षकों द्वारा कहा गया कि स्कूल में घंटों कार्य करने के बाद वे जाति गणना के कार्य के लिए ड्यूटी पर रिपोर्ट करने के लिए बाध्य नहीं है। डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के आदेश का हवाला देते हुए बीओ की रिपोर्ट पर 25 शिक्षकों का वेतन रोक उनसे स्पष्टीकरण मांगा है। डीएम ने शिक्षकों से पूछा है कि सरकारी कार्य में बाधा डालने के लिए उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं किया जाए। इसके साथ ही जिला शिक्षा पदाधिकारी को शिक्षकों से स्पष्टीकरण लेने और उसके स्वीकृत होने तक वेतन रोकने का निर्देश दिया है। जिला अधिकारी द्वारा जारी इस पत्र के बाद तेईस शिक्षकों ने अपना स्पष्टीकरण सौंप दिया है। इधर सासाराम नगर निगम क्षेत्र में जाति गणना के कार्य में जुटे दो शिक्षकों पर निगम ने कार्रवाई करने के लिए पत्र जिला शिक्षा पदाधिकारी को लिखा है। इसमें एक शिक्षक को निलंबित कर दिया गया है, वहीं दूसरे पर अनुशासनात्मक कार्रवाई चल रही है। नगर निगम में जाति गणना के लिए लगाए गए मध्य विद्यालय गुरमुखी के शिक्षक वीरेंद्र सिंह को कार्य में लापरवाही बरतने के आरोप में निलंबित कर दिया गया है। वहीं उच्च विद्यालय रामेश्वरमगंज के शिक्षक चंद्रहास कुमार पर अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए नगर आयुक्त ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखा है। इन दोनों लोगों को कई बार अधिकारी के समझाने पर जाति गणना के कार्य को रफ्तार नहीं दिया जा रहा था, जबकि राज्य सरकार जल्द से जल्द इस कार्य को करने के लिए वरीय अधिकारियों पर दबाव बनाई हुई है। जाति गणना प्रभारी सह उपनगर आयुक्त मैमून निशा ने बताया कि इन दोनों शिक्षकों पर लगातार कार्य में लापरवाही बरती जा रही थी। इसकी वजह से निगम के जाति गणना रिपोर्ट को भेजने में विलंब हुआ। इस वजह से कार्रवाई के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखा गया है। आपको बता दें कि kk pathak ने जिला अधिकारियों को राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों से पत्र लिखकर कहा था कि जातीय गणना का काम अब लगभग पूरा हो चुका है, सिर्फ डाटा एंट्री के कार्य बचा है। ऐसे में शिक्षकों की सेवा विद्यालय अवधि के पश्चात लेना उचित होगा। लिहाजा जाति आधारित गणना के कार्य के लिए शिक्षकों की सेवा विद्यालय अवधि के पश्चात ही ली जाए। हालांकि कुछ शिक्षकों द्वारा इसका विरोध भी किया जा रहा है। हालांकि देखना होगा कि उन पर क्या कुछ कार्रवाई होती है। फिलहाल बने रहे मीडिया दर्शन के साथ। अगर ये खबर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये खबर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।